Hello guys, welcome back to my channel. मैं आपका दोस्त रवि। आज हम डिस्कस करेंगे PREVIYOUS PAPER। तो मेरे चैनल का नाम है learn with from Ravi Gupta. Please मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और बग, बगल में नोटिफिकेशन पाने के लिए घंटी को भी प्रेस करें। चलिए स्टार्ट करते हैं, ज़्यादा टाइम वेस्ट ना करते हुए। आज हम डिस्कस करने आ रहे हैं पेपर, पेपर वन प्राइमरी लेवल का है। रैंडम पेपर मैंने पिक किया है, देखते हैं किस वर्ष का है। पहला भाग चाइल्ड डेवलपमेंट एंड पेडोलॉजी, बाल विकास एवं शिक्षण शास्त्र। ठीक है, पहले हम आज चाइल्ड डेवलपमेंट डिस्कस करते हैं, ऐसे continue development, child development, child development और ईवीएस का हम लोग कंटिन्यू करते रहेंगे और सभी पेपर सॉल्व करेंगे जब तक आपके एग्जाम पूरा नहीं होता थर्टी फर्स्ट जनवरी तक। पहला क्वेश्चन है the critical period, the most critical period of acquisition and language development. भाषा के अर्जन में विकास के लिए सर्वाधिक संवेदनशील अवधि कौन सी होती है भाषा एक्विजिशन के संबंध में? मतलब भाषा बच्चा किस अवधि में या किस टाइम में भाषा को बहुत जल्दी अर्जन कर लेता है। तो चार ऑप्शन है, प्री नाइटल पीरियड, जन्म पूर्व अवधि, अर्ली चाइल्डहुड, प्रारंभिक बाल अवस्था, मिडिल चाइल्डहुड, मध्य बाल अवस्था या एडोलेंस किशोर अवस्था। देखो प्री नाइटल जन्म प्री नाइटल तो नहीं होता, प्री नाइटल आपकी वो अवस्था होती है जब बच्चा पेट में होता है, गर्भधारण में होता है, तो ये तो नहीं होगी। अर्ली चाइल्डहुड होती है क्योंकि अर्ली चाइल्डहुड में बच्चे की अवस्था वही होती है आपकी <clears throat> दो से लेके छः वर्ष की अवस्था होती है, ठीक है। तो क्या बोलते हैं, इस अवस्था में बच्चा बहुत जल्दी भाषा सीख जाता है। अर्ली चाइल्डहुड ही हम कंसिडर करेंगे, ठीक है। इसमें कंसिडर का यही आपका ऑप्शन है, प्रारंभिक बाल अवस्था। मध्य बाल अवस्था तो बात की, एडल्ट सबसे आखिरी में होता है, तो भाषा अर्जन जो है वो बच्चे का <clears throat> अर्ली चाइल्डहुड में बहुत तेज़ी से होता है। और एक्विजिशन की बात आप समझते हैं, एलईडी नोम चॉम्स्की ने बात की थी, भाषा अर्जन क्षमता, लैंग्वेज एक्विजिशन डिवाइस की बात की है आपकी नोम चॉम्स्की ने। नोम चॉम्स्की ने क्या बोला है कि बच्चे के अंदर एक एलईडी नाम का एक यंत्र होता है, यंत्र फिलहाल होता नहीं, उन्होंने माना है, ठीक है। तो यंत्र क्या होता है, पाँच साल जब बच्चा एक से लेकर पाँच साल की अवधि के बीच का होता है तो उसके अंदर बहुत तेज कोई भी भाषा सीख सीख बच्चा सीख सकता है, लेकिन पाँच साल के बाद तो धीमे धीमे वीक होने लगता है, तो उसकी भाषा अध्ययन करने की क्षमता, एक्विजिशन की क्षमता कम होने लगती है। तभी हम और आप, हम एक, एक तीस साल का आदमी, एक बच्चा दो साल का, अगर हम कहीं फॉरेन चले जाते हैं, हम यहाँ हिंदी, इंडियन यहाँ पे रहते हैं, <clears throat> हिंदी, हिंदी स्पीकिंग स्टेट में, और हम कहीं विदेश चले जाते हैं, तो वहाँ जाके जो छोटा बच्चा है इंग्लिश बहुत जल्दी सीख जाएगा, हमको सीखने में बहुत टाइम लगेगा, ठीक है। तो अर्ली चाइल्डहुड क्या, अर्ली चाइल्डहुड क्या है, भाषा अर्जन, <clears throat> भाषा के अर्जन में विकास के लिए सर्वाधिक संवेदनशील अवधि है, तो प्रारंभिक बाल अवस्था इसका आंसर बिल्कुल सही होगा। <clears throat> एक थे प्रोफेसर स्मिथ, इन्होंने बोला था बच्चा एक साल का जब बच्चा होता है दो से तीन वर्ड बोलने लगता है, दो वर्ष की अवस्था में बच्चा दो से बहत्तर शब्द बोलने लगता है, और जब बच्चा पाँच वर्ष की अवस्था में पहुँचता है तो वो दो हज़ार बहत्तर शब्द बोलने लगता है, ठीक है। तो मतलब पहले में दो से तीन शब्द, दो वर्ष दो वर्ष में दो सौ बहत्तर और पाँच वर्ष में दो हज़ार बहत्तर वर्ष शब्द भंडार बच्चों का हो जाता है। तो option number two, question number one का ऑप्शन नंबर टू प्रारंभिक बाल अवस्था अर्ली चाइल्डहुड सही है। Which question number two, which of the following is a stage of moral development proposed by Lawrence Kohlberg? निम्नलिखित में से कौन सी लॉरेंस कोलबर्ग के द्वारा प्रस्तावित नैतिक विकास का एक अवस्था है? लेटेंसी स्टेज, प्रस्तुति अवस्था, द सोशल कॉन्ट्रैक्ट ओरिएंटेशन सामाजिक अनुबंधन अभि अभिविन्यास, कॉन्ट्रैक्ट कॉन्क्रीट ऑपरेशनल स्टेज मूर्त संक्रियात्मक अवस्था, industry industry versus inferiority stage, उद्योग बनाम अधिनियम अवस्था, ठीक है। लेटेंसी स्टेज भी नहीं है आपकी। द सोशल कॉन्ट्रैक्ट ओरिएंटेशन है, सामाजिक अनुबंधन अभिविन्यास है। कोलबर्ग की क्या है, तीन तीन लेवल है और छह स्टेज है, सब में दो दो स्टेज आती है, ठीक है। तो ये आपका उनके जो तीन तीन लेवल है, pre conventional, conventional, post conventional. तो <clears throat> जो कन्वेंशनल है उसमें दूसरे लॉ एंड ऑर्डर, तो ये आपका दूसरे में आता है। The social the social contract orientation सामाजिक अनुबंधन अभिविन्यास लोअर लॉरेंस कोलबर्ग का दूसरे लेवल की चौथी सॉरी चौथी स्टेज है, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर तीन सॉरी क्वेश्चन नंबर दो का ऑप्शन नंबर तीन सामाजिक अनुबंधन अभिविन्यास, ये ऑप्शन बिल्कुल आपका सही है। या कॉन्क्रीट ऑपरेशन की अभी बात जानते हो, पियाजे ने बात की, इंडस्ट्री वैसे बुनफायर ने किया था, लेटेंसी, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर टू का ऑप्शन नंबर तीन कॉन्क्रीट ऑपरेशन स्टेज ही बिल्कुल सही है। Question number three, during classroom discussion our teacher often place more attention to a boys ना गर्ल्स। इन एग्जांपल, इसमें कहने मतलब एक, एक टीचर है जो बच्चा बच्चों को पढ़ा रहा है, उसमें क्या है, लड़कियों पे ज़्यादा ध्यान नहीं दे रहा है, लड़कों पे ज़्यादा ध्यान दे रहा है, ठीक है। मतलब कुल मिला के देखा जा रहा है लड़कियों को ध्यान कम दिया जा रहा है और लड़कों को ज़्यादा ढंग से पढ़ा रहा है। तो क्या है, जेंडर बायस है, जेंडर आइडेंटिटी है, जेंडर रेलेवेंस है, जेंडर कॉन्स्टेंसी है, जेंडर पक्षपात, जेंडर पहचान, जेंडर समृद्धि या जेंडर समान रूपता। तो जेंडर पक्षपाती कर रहा है क्योंकि लड़कों पर ध्यान दे रहा है, लड़कियों पर ध्यान नहीं दे रहा, ठीक है। तो जेंडर बायस है, ऑप्शन नंबर वन आपका बिल्कुल सही है। Question number four, which of the following is an effective strategy to reduce child gender stereotype and gender conformity? इसमें इस क्वेश्चन में ये कह रहा है कि कौन सा स्ट्रेटजी आप अपनाओगे जो जेंडर रूढ़िवादिता, जो रूढ़िवादिता और जो चलती चली जा रही है, ठीक है, उसको हम कैसे कम करेंगे बच्चों के बीच में, बच्चों से बात करके क्या करेंगे। तो इसमें पहला ऑप्शन है <coughs> Discussion about gender bias, gender पक्षपात के बारे में बात करेंगे। Emphasize gender specific role, gender specific भूमिका महत्व देंगे। Gender segregate place place group, gender पृथक खेल समूह बनाना है। Gender segregate sitting arrangement, gender पृथक व्यक्ति बैठने की व्यवस्था करना है, ठीक है। तो क्वेश्चन क्या था, बच्चों में जेंडर रूढ़िवादिता एवं जेंडर भूमिका अनुरूपता को <coughs> कम करने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पद्धति प्रभावशाली है? तो पहले मैं जेंडर पक्षपात के बारे में बात करेंगे, ठीक है, तो बात सही लग रही है। दूसरा देखते हैं, जेंडर विशेष भूमिकाओं को महत्व देंगे। ऐसा तो नहीं कि जब लड़का, जो लड़का बाइक चला लेता, लड़की, जो लड़का बाइक चला लेता वही लड़का ही बाइक चला पाता, लड़की बाइक नहीं, नहीं नहीं बिल्कुल गलत है। क्यों, लड़के और लड़कियाँ दो, दोनों ही समान है, दोनों ही समान एक प्रकार का काम कर सकते हैं, ठीक है। जेंडर पृथक समूह बनाना, अलग अलग किसी को अलग नहीं करेंगे। Gender segregation place group role, gender पृथक खेल समूह बनाना, मतलब ऐसा नहीं कि, कि बच्चों को ग्रुप सबको लड़के और लड़की को अलग अलग बैठा लेंगे, नहीं, सब सबको समूह में बैठा के खेल खिलाना। जेंडर सेग्रीगेट सेटिंग अरेंजमेंट, अब मेल और फीमेल को अलग अलग नहीं बैठा लेंगे, एक में ही बैठा के सबको समझाएंगे। तो सबसे अच्छा हमको आंसर मिला है वो जेंडर पक्षपात के बारे में बात करेंगे। बच्चों को बताएंगे महिलाएं भी काम कर सकते हैं, पुरुष वाला, पुरुष भी महिला वाला काम कर सकते हैं। मतलब कहने मतलब है जेंडर भी घर का काम कर सकते हैं, फीमेल मेल भी घर का काम कर सकते हैं और फीमेल भी ऑफिस जा सकती है। तो डिस्कस अबाउट जेंडर बायस, तो ऑप्शन क्वेश्चन नंबर फोर का ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही रहेगा। अब आइए क्वेश्चन नंबर फाइव पे, which of the following theorist while viewing children as active seeker of knowledge emphasize in the influence of social and culture contact on their thinking. निम्नलिखित में से किस वैज्ञानिक मनोवैज्ञानिक ने बच्चों की ज्ञान के सक्रिय जिज्ञासु के रूप में देखते हुए उनके चिंतन में सामाजिक और सांस्कृतिक विषय वस्तु के को प्रभाव को महत्व दिया है? <clears throat> तो जे बी वाटसन, तो आप जो <clears throat> जे बी वाटसन एक बिहेवियरिस्ट है, है? ली वेगास की सोशल, वो तुम्हारे सोशल संस्कृति से संबंधित है, सामाजिक सोशल सोशियो कल्चर थ्योरिस्ट वाले हैं। जीन पियाजे ने बात की थी, बच्चा एक्टिव सीकर ऑफ नॉलेज है, बच्चा मन्ना मनोविज्ञान मन्ना नन्हा नन्हा वैज्ञानिक है, मतलब जिज्ञासु है। देखते हैं ना छोटा बच्चा खिलौना मिलता है तोड़ के तोड़ के उसको देखता है, तो जिज्ञासु है और कल्चर से भी बात करता है। लॉरेंस कोलबर्ग की बात वही तीन लेवल छः छः की बात हुई थी, वो नैतिक विकास से संबंधित है। तो, तो क्वेश्चन पाँच का ऑप्शन नंबर तीन जीन पियाजे बिल्कुल सही है। जीन पियाजे के अकॉर्डिंग जीन पियाजे का कहना है बच्चा एक्टिव सीकर है, बच्चा जिज्ञासु है और समाज संस्कृति से सीखता है, ठीक है। Question number three is correct. Question number पाँच का ऑप्शन नंबर तीन बिल्कुल सही है, जीन पियाजे। While working on a jigsaw puzzle, five-year-old Najma says to herself, Where's the blue piece? No, not this one, darker one that will go here. Make this shoe. This kind of talk is referred by the Vygotsky.
जिक्सा जिक्सा पहली को जिक्सा पहली जिक्सा पहली को करते समय पाँच वर्ष की नजमा स्वयं से कहती नीला टुकड़ा कहाँ है और नहीं, यह वाला नहीं है, गाढ़े रंग वाला जिससे जूता पूरा हो सकता है। इस प्रकार की, इस प्रकार की वार्ता को वेगास्की ने किस तरह को संबोधित किया है? प्राइवेट स्पीच तो प्राइवेट स्पीच ओके हाँ private speech talk aloud scaffold है इगोसेंट्रिक व्यक्तिगत वार्ता ज़ोर से बोलना, पाठ ढांचा या आत्म केंद्रित। तो अब वेगोस्की के संदर्भ में पूछा गया है, वेगोस्की क्या था? सोशो कल्चर थ्योरिस्ट है तो उन्होंने व्यक्तिगत वार्ता को इंपॉर्टेंट दिया है। बच्चा जब कुछ छोटा बच्चा जब कुछ बना रहा तो खुद मन में सोचता है, अरे यार ये ऐसे नहीं होगा, ऐसे नहीं होगा। फ़िलहाल हम भी करते हैं कभी कभी, लेकिन ये जब <clears throat> छोटे बच्चे ज़्यादातर करते हैं। तो वो लड़की जो पहली बना रही तो करी नहीं यहाँ पे नीला वाला नहीं है, यहाँ पे ये ब्लू वाला आएगा तभी ये जूता बन पाएगा पूरा। जिक्सा पहली वही नहीं होता जो टुकड़े होते हैं उन टुकड़ों को जोड़ना होता है, वो बनाना होता है, उसको बोलते हैं जिक्सा पहली। तो उसको बनाते वक्त <clears throat> व्यक्तिगत वार्ता वो लड़की कर रही है अपने आप में, मतलब प्राइवेट स्किल। तो छठे का ऑप्शन नंबर वन सही है। फिर भी जान लेते हैं, टॉक अलाउड कोई मतलब ही नहीं होता, तेज तेज बोलने से कोई मतलब नहीं। इसका फोल्डिंग, इसका फोल्डिंग की बात आपकी किसने की थी? <clears throat> लेवागोस्की ने की, की थी, क्योंकि बच्चों को टेम्परेरी हेल्प मचान टेम्परेरी हेल्प दी जाती है। इसका फोल्डिंग ईगोसेंट्रिक की बात आपकी पियाजे ने की थी, ठीक है। तो ये ईगोसेंट्रिक पियाजे से संबंधित है, <clears throat> पियाजे से संबंधित हो गया। तो क्वेश्चन नंबर छठे का option number one private speech मतलब व्यक्तिगत वार्ता ही ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। Giving clues to a child and offering support as when a need is an example of बच्चों का संकेत देना तथा आवश्यक आवश्यकता पड़ने पर सहयोग प्रदान करना निम्नलिखित में से किसका उदाहरण है? रीइंफोर्समेंट, कंडीशनिंग, मॉडलिंग, स्कैफोल्डिंग। तो अब अभी हमने डिस्कस किया था बच्चे को हेल्प देना, मतलब मतलब क्लूज देना, मतलब आवश्यकता पड़ने पर तो आवश्यकता पड़ने पर उसको मदद करना। तो ये तुम्हारा ऑप्शन नंबर चार, इसका फोल्डिंग पार या ढांचा। मतलब बता नहीं था कि जैसे कोई बच्चा कुछ सॉल्व कर रहा है तो उसको क्लूज दे दोगे, कोई बच्चा सॉल्व कर रहा है उसको प्रॉब्लम आ रही है सॉल्व करने में, तो हम क्लू, हम टीचर बीइंग अ टीचर, हम टीचर अपने आप को टीचर समझ के उसको एक क्लूज देंगे, उसको हिंट देंगे तो वो सॉल्व कर लेगा। तो मतलब टेम्परेरी हेल्प, एक अस्थायी मदद देंगे बच्चों को उसको सॉल्व करने के लिए, उसको उस क्वेश्चन को, तो उसको बोलते हैं स्कैफोल्डिंग, पहाड़ माचा, पहाड़ ढांचा मचान बोलते हैं, ठीक है। तो इसका नंबर क्वेश्चन नंबर सात का ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल सही होगा। रीइंफोर्समेंट की बात आप भी जानते हैं, रीइंफोर्समेंट की बात की स्किनर ने की थी, कंडीशनिंग की बात स्किनर पल्वो और बिहेवियरिस्ट ने की थी, बंडूरा ने की थी, मॉडलिंग की बात बंडूरा ने की थी और स्कैफोल्डिंग की बात विगोस्की ने की है। तो ऑप्शन नंबर चार, क्वेश्चन नंबर सात का ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल सही है, पार्ट या ढांचा। Which of the following behaviorists characterize the concrete operational stage of uh, which of the following behaviorist characterize uh, character uh, correct मुझे क्या हो जाता है कभी बोलते बोलते which of the following behaviorist behavior characterize the concrete operational stage as proposed by Jean Piaget। निम्नलिखित व्यवहार में से कौन से जीन पियाजे के द्वारा प्रस्तावित मूर्त संक्रियात्मक अवस्था की विशेषता है? जीन पियाजे पूछ कर रहा है, ठीक है।
जीन पियाजे कॉन्क्रीट अवस्था पूछ रहा मतलब कौन सी तीसरी अवस्था, पहली है sensory motor, pre optional, concrete, फिर फॉर्मल, फॉर्मल, ठीक है। तो अब तीसरी अवस्था पूछ, पूछ रहा है, ठीक है। तो पहला ऑप्शन क्या था, हाइपोथेटिकल रीजनिंग, प्रोपोर्शनल थॉट, परिकल्पना, निगयात्मक तर्क, संज्ञात्मक विचार। दूसरा है कंजर्वेशन, क्लास इंक्लूजन, संरचना, कक्षा समावेश। तीसरा डिफर इमिटेशन, ऑब्जेक्ट परमानेंस, व्यक्तिगत अस्थायी अनुकरण, प्रदत्त अस्थायी, make believe pair irrationality thought. तो इसमें जो ऑप्शन नंबर आठवें में, आठवां जो आठवें का पहला वाला ऑप्शन है वो क्या कर रहा है, हाइपोथेटिकल, मतलब बच्चा बहुत बड़ी रीजनिंग और लॉजिकल लगाने लगता है, तो ये आखिरी वाली अवस्था में आता है, किसमें, फॉर्मल ऑपरेशन में। कंजर्वेशन में क्लास इंक्लूजन ये तीसरी अवस्था में आता है। कॉन्क्रीट ऑपरेशन मूर्त संज्ञानात्मक अवस्था की है, संरचना कक्षा समावेश। जैसे कि कुछ बच्चा है, एक बड़े गिलास में एक, एक जग में पानी रखा, एक लंबे ट्यूब में जग, वही पानी, वही पानी लंबे ट्यूब में रखा, दोनों में पानी बराबर है लंबे ट्यूब में और जग में, तो बच्चा समझ सकता है कि ये जग वाला पानी और ट्यूब वाला पानी बराबर है। लेकिन जब बच्चा इस चीज़ को समझ नहीं पाता, ये जग में रखा पानी और ट्यूब में जो लंबे ट्यूब में रखा पानी के बीच में डिफरेंस नहीं समझ पाता, ट्यूब वाला कहता पानी ज़्यादा, जग वाला छोटा है, तो ये, ये दूसरी अवस्था आती है प्री ऑप्शनल स्टेज, ठीक है। <clears throat> तो आठवें का क्वेश्चन नंबर दो, आ, नहीं, क्वेश्चन नंबर आठ का ऑप्शन नंबर दो कंजर्वेशन क्लास इंक्लूजन बिल्कुल सही है, सच्चन, संरक्षण और कक्षा समावेश ही ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही है। डिफर्ड इमिटेशन का बात है, जब बच्चा पहली स्टेज में होता है सेंसरी मोटर में, डिफर्ड इमिटेशन ऑब्जेक्ट परमानेंस, आठ से दो, आठ, अठारह से लेकर दो महीने, दो, दो साल का बच्चा ऑब्जेक्ट परमानेंस क्या होता है, ऑब्जेक्ट परमानेंस मतलब क्या होता है, जैसे कि मान लो जब बच्चा छोटा होता है, छः महीने का होता है, तो हम उसके सामने खिलौना दिखाते हैं, हटा लेते हैं, बच्चा रोता नहीं है। लेकिन जब बच्चा अठारह से दो, दो साल तक होने लगा, अठारह महीने से ले दो साल तक बच्चा हो जाता है, तब उसके सामने खिलौना दिखाते हैं और फिर हटाते बच्चा रोने लगता है, क्योंकि बच्चे के अंदर ऑब्जेक्ट परमानेंस आ गई है कि हाँ खिलौना था उन्होंने हटा लिया, ठीक है। तो आठ का ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही है, कंजर्वेशन क्लास इंक्लूजन संरक्षण कक्षा समावेश। Which of, which of the following is a Piaget construct in the context of cognitive development of children? बच्चों की संज्ञानात्मक विकास के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा जीन पियाजे, पियाजे संरक्षण संरचन है? दोस्तों थोड़ी हिंदी से पढ़ने में दिक्कत होती है मेरे को, तो थोड़ा इग्नोर करना, ठीक है। Schema, schema observation learning, conditioning और रीइंफोर्समेंट। स्कीमा अवलोकन अधिगम, अनु, अनु, अनुबंधन या प्रबलन, <clears throat> पियाजे के संदर्भ में बात की है, ठीक है। तो आप लोग भी जानते हैं ऑब्जर्वेशन लर्निंग की बात बंडूरा ने की है, कंडीशनिंग की बात आपकी उसने बिहेवियर, जितने भी बिहेवियर उन्होंने बात की, रीइंफोर्समेंट बी एफ स्किनर ने किया, स्कीमा की बात की थी पियाजे ने। स्कीमा क्या होता है? Packet of information store in a human mind. पियाजे का मतलब, स्कीमा मतलब होता है जो इन्फॉर्मेशन हमारे दिमाग में फीड है उसको बोलते हैं स्कीमा, ठीक है। तो ये पियाजे के टर्म में क्वेश्चन नंबर नौ का ऑप्शन नंबर वन स्कीमा ही बिल्कुल सही है ऑप्शन आपका।
भाई कोई, भाई कोई भी डिस्कशन मिस मत करना, सारे ही मैं जो भी बोलूँगा इंपॉर्टेंट चीज़ ही बोलूँगा, बड़ा बड़ा के भगाने से आपका देखने से कोई मतलब नहीं होने वाला। Primary objective of assessment should be, primary objective assessment के क्या है, आकलन का प्राथमिक उद्देश्य क्या होना चाहिए? असाइनिंग रैंक ऑफ स्टूडेंट, विद्यार्थियों के लिए श्रेणी निश्चित कर देना, भाई ये तो गलत है, ये तुम फर्स्ट हो सेकंड हो थर्ड हो और उसके बाकी सब फेल है, ये तो गलत हो गया पहला। दूसरा, understanding children clarity and confusion about related concept, संबंधित अवधारणा के बारे में बच्चों के स्पष्टता भ्रमिति को समझना, ये तो सही लग रहा है। तीसरा देखते हैं labelling student as per the score, विद्यार्थियों को भ्रमित के आधार पर उनको लेबल, नाम, नामांकित करना, मतलब लेबल करना भी गलत हो गया। मेकिंग पास और fail in the report card, report card में उत्तीर्ण अंकित करना, ये भी गलत है, ठीक है। तो क्या करेंगे, ऑब्जेक्ट क्या है हमारा असेसमेंट करने का, दूसरा नंबर ऑप्शन नंबर दो, संबंधित अवधारणाओं के बा, के बारे में बच्चों के स्पष्ट तथा भ्रांतियों को समझना। Understanding children clarity and confusion about related knowledge, बच्चों को जो चीज़ समझ नहीं आ रही उस चीज़ को हम समझेंगे, बीइंग अ टीचर हम समझेंगे बच्चों को क्या दिक्कत आ रही, उनकी प्रॉब्लम को समझ के उनको सॉल्यूशन देना तो ही हमारा उद्देश्य है। तो प्राइमरी ऑब्जेक्टिव असेसमेंट क्या है, क्वेश्चन नंबर दस का ऑप्शन नंबर दो ही बिल्कुल सही है, संबंधित अवधारणा के बारे में बच्चों की स्पष्ट तथा भ्रांतियों को समझना, understanding children clarity and confusion about related concept, option number two is correct. अब आते हैं हम क्वेश्चन नंबर इलेवन मतलब ग्यारह, which of the following statement about intelligence is correct, कौन सा सही है, निम्नलिखित कथनों में से कौन सा बुद्धि के बारे में सही है। Intelligence is fixed ability and determined at a time of birth, बुद्धि एक निश्चित योग्यता है जो जो जन्म के समय निर्धारित होती है, बिल्कुल गलत है। ऐसा तो नहीं कि बच्चा, बच्चा जब पैदा हुआ तभी हमने कह दिया कि बच्चा हाँ बुद्धिमान है, हो सकता है आगे चल के, आगे चल के कमजोर हो जाए या तेज हो जाए, ठीक है, तो अभी इसको नहीं कह सकते। Intelligence can be accurately measured and determined by, uh, intelligence, uh, intelligence can be accurately measured and determined, determined by using standardized test. बुद्धि का मानकीकृत परीक्षण का प्रयोग सटीक रूप से माप, माप एवं निर्धारित किया जाता है। ये भी नहीं कह सकते कि एक्यूरेट हम कह दें कि बच्चा अभी तो ठीक है पढ़ने में, आगे चलता है, आगे चल के शायद कमजोर हो जाए या अभी कमजोर हो आगे चल के पढ़ने में तेज हो जाए। तीसरा, intelligence is unifactor and single trait, बुद्धि एक एकात्मक कारक तथा एक एक ही विशेषता है, ये भी गलत, ये भी नहीं कह सकते हम। Intelligence is multi dimension and set of complex capability, बुद्धि बहुआयामी है तथा जटिल योग्यता का एक समूह है, ये बात बिल्कुल सही है, ऑप्शन नंबर चार ही बिल्कुल सही है, क्योंकि मल्टी डायमेंशन, मल्टी डायमेंशन हर दिशाओं में सोच सकते हैं और सेटअप कॉम्प्लेक्स एबिलिटी, और बच्चे के अंदर कॉम्प्लेक्स एबिलिटी भी आती है कि हाँ ये काम ऐसे किया जाता है, कॉम्प्लेक्स तरीके से अपना काम कर सकता है हर प्रकार से, ठीक है। तो क्वेश्चन नंबर इलेवन का क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर इलेवन का ऑप्शन नंबर चार ही बिल्कुल सही है, बुद्धि आयामी तथा जटिल योग्यताओं का एक समूह है। Intelligence is multi dimension and set of complex ability, option number चार। अब क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व पे आते हैं, बारह। Ruhi always think of multiple solution to a problem, many of which are original solution. Ruhi is displaying characteristic of.
रूही हमेशा समस्या के एकाधिकार समाधान के बारे में सोचती है। इस, इनमें से काफ़ी समाधान मौलिक हैं। सही, रूही किन गुणों को प्रदर्शन करती है? मतलब कहने मतलब यह है कि रूही यहाँ पे लड़की है जो कहती है कि ये कोई चीज़ उसको दिया गया है तो उसके कई प्रकार के सॉल्यूशन निकालती है, मतलब कई प्रकार से उसको सॉल्व कर सकती है। तो क्या किस प्रकार की वो लड़की है? कन्वर्जेंट थिंकिंग मतलब सृजनात्मक विचारक, कन्वर्ज क्रिएटिव थिंकर सृजनात्मक विचारक, कन्वर्जेंट थिंकर, अभी अभिसारी विचारक, रिजिड थिंकर, अभिनव विचारक, ईगोसेंट्रिक, अहम केंद्रित। तो भैया एक लड़की है जो रूही है, रूही किसी भी सॉल्यूशन का, किसी भी प्रॉब्लम की सॉल्यूशन कई प्रकार से निकाल सकती है, तो वो क्या क्रिएटिव थिंकर। क्रिएटिव थिंकर हमेशा सृजनात्मक विचारक है, मतलब कि ये डाइवर्जेंट थिंकर है, हर दिशाओं में सोच सकती है लड़की है, तो क्रिएटिव थिंकर ही इसका आंसर सही है। बाकी हम आ, आगे चारों तीनों जान लेते हैं। कन्वर्जेंट थिंकर, अभिसारी, अभिसारी और अभिसारी। अभिसारी क्या होता है? क्लोज एंडेड क्वेश्चन होता है। जैसे कि हमने पूछ लिया भारत का राष्ट्र पशु कौन सा है, तो आप बोल दोगे टाइगर या मोर जो भी है, एक वर्ड में जो आप आंसर देते हो वो कन्वर्जेंट। जहाँ पे आपकी थिंकिंग या थिंकिंग नहीं लगती वो कन्वर्जेंट थिंकिंग अपसारी होता है। और अपसारी होता है जहाँ पे आपकी विचार लगते हैं और आपकी सोच लगती है, वो होती है डाइवर्जेंट थिंकिंग, वही होती है क्रिएटिव थिंकिंग। तो ऑप्शन नंबर बारह का ऑप्शन नंबर वन सही है। ईगोसेंट्रिक तो आपने प्याजे के बारे में बोला था, और छोड़ दो उसको, ठीक है। तो बारह का ऑप्शन नंबर वन बिल्कुल सही है, सृजनात्मक विचारधारक या क्रिएटिव थिंकर। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर तेरह पे। In a situation of less participation of student belonging to a deprived group in teaching learning process a teacher should. शिक्षण अधिगम प्रक्रिया में वंचित समूह से संबंधित विद्यार्थियों के द्वारा सहभागिता कम होने की स्थिति में, में एक कक्षा को क्या करना चाहिए? अब कुछ बच्चे हैं वंचित हैं और उन, ठीक है, उनकी सहभागिता भी कम है, तो उसके लिए टीचर क्या करेगी? टीचर को क्या करना चाहिए? Ask children to withdraw from school, बच्चों को विद्यालय छोड़ने के लिए कहोगे? बिल्कुल नहीं कहोगे। एज the situation, ऐसी इस स्थिति को जैसी है उसी स्वीकार कर लोगे, जैसा बच्चा है वैसे स्वीकार कर लोगे। चलो देखते हैं आगे भी। Lower her expectation from such student, इन इन विद्यार्थियों में अपनी अपेक्षा को कम <coughs> कम करना चाहोगे? बीइंग अ टीचर क्या चाहोगे? बच्चे कमजोर है तो इन सबको अपेक्षा ही ना रखें, ये भी गलत है, नेगेटिव है। Reflect on her teaching and find ways to improve student involvement, अपनी शिक्षा पद्धति पर विचार करना चाहिए तथा बच्चों को सही सही भागिता में सुधार करने के लिए नए तरीके चुनने चाहिए। तो ही ऑप्शन नंबर चार ही बिल्कुल आपका सही है, क्योंकि इसमें टीचर को सॉल्यूशन, टीचर को मैनी वेज फाइंड करना चाहिए कि बच्चे को हम कैसे भी, बच्चे के अंदर कैसे सुधार कर सकते हैं। तो तेरह का ऑप्शन नंबर चार ही बिल्कुल सही है। In an inclusive, in an inclusive classroom a teacher individualised education plan, एक समस्या कक्षा में एक शिक्षक की विशेष शिक्षक योजना क्या होनी चाहिए? Should not prepare, क्या तैयार नहीं होना चाहिए? तैयार नहीं होना चाहिए, बिल्कुल गलत। Should occasional prepare, कभी कभी तैयार होना चाहिए, ये भी गलत है। Should actually prepare, सक्रिय रूप से तैयार होना चाहिए। या चौथा शुड डिस्करेज द प्रिपरेशन, हतो हतोत्साहित होना चाहिए, ये भी गलत है। तो ये being a teacher education individualised education plan में क्या होता है, उसको सक्रिय रूप से तैयार करना चाहिए। ऑप्शन नंबर तीन, चौदह का ऑप्शन नंबर तीन शुड एक्टिवली प्रिपेयर, सक्रिय रूप से तैयार होना चाहिए, यही ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है।
The primary characteristic, the primary characteristic of child with dyslexia include पठन वैफल्य बच्चों के प्राथमिक लक्ष्य क्या होते हैं? अटेंशन डिफिसिट और अन्य अवधान विकास, divergent thinking, frequency in reading, अपसारी चिंतन पढ़ने में धारा प्रवाहित, इनएबिलिटी टू रीड फ्रिक्वेंटली धारा प्रवाह पढ़ने की अक्षमता, engaging in repetitive locomotor action, एक एक ही कर्तव्य से कार्य को कार्य <coughs> बार बार दोहराना। डिसलेक्सिया आपका पठन संबंधित होता है, तो ये धारा प्रवाह पढ़ने की अक्षमता मतलब क्वेश्चन नंबर पंद्रह का ऑप्शन नंबर तीन इनेबिलिटी टू रीड इन्फ्लुएंसी यही ही सही है। अब हम जान लेते हैं डिसलेक्सिया होता है पढ़ने संबंधित होता है, डिस्ग्राफिया होता है आपका लेखन संबंधित होता है, डिसफेसिया अफेसिया बोलने संबंधित होता है, और हाइपर डिफिसिट तो ए डी एस डी संबंधित हो गया, और आपका एक और होता है हाइपो एक डिस्प्रेक्सिया, डिस्प्रेक्सिया आपका डिस्प्रेक्सिया आपका उससे होता है कि जैसे कि आपको भी कोई कोई, कोई काम करने में दिक्कत, जैसे पेन पकड़ने में दिक्कत आ रही है, ठीक है, तो डिस डिस्प्रेशिया टाइप का हो जाता है, ठीक है। तो डिसलेक्सिया तो आप समझ के लिखने संबंधित, और डिसग्राफिया नहीं, डिसलेक्सिया लिखन पढ़न संबंधित, डिसग्राफिया लेखन संबंधित, डिस्कैलकुलिया गणित संबंधित, और डिस्फेसिया अफेसिया बोलने संबंधित। <clears throat> तो ऑप्शन नंबर पंद्रह का ऑप्शन नंबर तीन इनएबिलिटी टू रीड धारा प्रवाह पढ़ने की अक्षमता, ये सही है। Question number sixteen, the concept of inclusive inclusive education as educate in the right of education act 2009 is based on. शिक्षा का अधिकार अधिनियम 2009 में उल्लेख किया गया था समावेशी कक्षा का अवधारणा निम्नलिखित किस पर आधारित है? पहले तो हम जानते हैं इंक्लूसिव एजुकेशन क्या है, राइट टू एजुकेशन क्या चीज़ है। लागू कब की होती है? एक अप्रैल 2010 को लागू हुआ था। आरटीई इसमें कहा गया था छः से लेकर चौदह वर्ष को सभी बच्चों को फ्री और कंपलसरी एजुकेशन दी जाएगी, लेकिन जो बच्चे डिजेबल हैं मतलब कि छः से अठारह, उनको छः से अठारह वर्ष तक फ्री और कंपलसरी शिक्षा दी जाएगी। जो विकलांग या थोड़ी दिक्कत है उनको, डिसेबल मतलब विकलांग वर्ड यूज़ करना गलत है, डिसेबल, ठीक है, उनको छः से अठारह और जो ठीक है उनको छः से चौदह। तो अब पढ़ते हैं क्या है। ऑप्शन है the behaviourist principle, sympathy to attitude toward behavior, a right based humanistic approach, mainstream of the disabled by offering them primary vocation and education. <clears throat> पहला है व्यवहारवादी सिद्धांत नहीं है, अशक्त बच्चों के लिए प्रति सहानुभूति अपडेट करना है, भैया ये भी गलत बात, सहानुभूति क्यों दिखाओगे। तीसरा है अधिकार आधारित मानवतावाद प्रक्षेपेक्ष। चौथा है मुख्यतः व्यवसाय शिक्षा उपलब्ध करा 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 के अशक्त बच्चों को मुख्य धारा में शामिल करना, यही बिल्कुल सही है आपका मेन स्ट्रीम। इसमें क्या जाता है कि जो बच्चे डिसेबल हैं, जो ढंग से पढ़ नहीं सकते, उनको कुछ ऐसा काम दिया जाए ताकि उसमें भी उनकी रुचि लगे और जो जो नॉर्मल बच्चे उनके साथ में बैठ के अपना काम कर सके, पढ़ सके। तो ऑप्शन नंबर सोलह का ऑप्शन नंबर चार ही बिल्कुल सही है, फोर्थ is correct.
In the construct framework learning primary संरचनावादी ढांचे में अधिगम प्राथमिक रूप से क्या है? बेस्ड ऑन रोट मेमोराइजेशन, रट्टा लगाने की बात कभी नहीं कही गई, यांत्रिक याद करने के बाद बिल्कुल कट गया। सेंटर अराउंड रीइंफोर्समेंट, रीइंफोर्समेंट की बात की, ये भी गलत है। एक्वायर्ड थ्रू कंडीशनिंग, अनुबंधन द्वारा सीखना, ये भी गलत बात। Focus on the process of meaning making, अनुबोधन की प्रक्रिया पर केंद्रित करना, यही ऑप्शन आपका बिल्कुल सही है। कंस्ट्रक्ट क्या बोलता है? कंस्ट्रक्टिव मतलब कंस्ट्रक्ट करके कुछ आपको बनाना है, तो meaning, meaning making, focus on the process of meaning making, यही है सत्रह का ऑप्शन नंबर चार ही बिल्कुल सही है। अवबोधन की प्रक्रिया पर केंद्रित करना, ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल सही है। Naive theories that children construct about various phenomena, अनेकों घटनाओं के बारे में बच्चों के द्वारा बनाए गए सहजानुभूति सिद्धांत के संदर्भ में एक शिक्षक को क्या करना चाहिए? ठीक है, तो एक नाइव थ्योरीज होती है। नाइव थ्योरीज क्या होती है? जो बच्चे अपने अल्टरनेटिव थॉट बना लेते हैं। जैसे कि बचपन में हम लोग भी ट्रेन से जाया करते थे तो साथ में देखते थे, सुबह सुबह देखते थे सूरज हमारे साथ चल रहा है या पेड़ हमारे साथ साथ चल रहे हैं, तो हम बीइंग छोटे बच्चे ये सोचते हैं कि यार ट्रेन चल रही है तो साथ में हमारा पेड़ भी चल रहा है और सूरज भी चल रहा है, वो हमारे साथ साथ चलता है। लेकिन ये कॉन्सेप्ट क्या है, छोटे बच्चों द्वारा बनाया जाता है। इसके बारे में जानते हैं क्या चीज़ है। Should be ignore by teacher, क्या बच्चों बच्चों के इन सिद्धांत को अनदेखा करना चाहिए टीचर को? आगे भी देखते हैं। Should be punish by teacher, क्या उनको दंड करना चाहिए? Should be replace by correct one through repetitive memorization, memorization की बात हुई तो गलत हो जाएगा, ठीक है। चौथा है should be challenge by presenting counter evidence and example, मतलब प्रतिकूल परिणाम एवं उदाहरण को प्रस्तुत करके बच्चों बच्चों को इन सिद्धांत की चुनौती देनी चाहिए। तो यही ऑप्शन बिल्कुल सही है, क्योंकि इसमें क्या करना चाहिए, जो बच्चों ने अपने नाइफ थ्योरी बनाई थी, मतलब अपने कॉन्सेप्ट बनाए थे कि हाँ सूरज तो ट्रेन के साथ सूरज चलता है, तो बच्चों टीचर को क्या करना, टीचर को कुछ ऐसे सापेक्ष दिखाना चाहिए बच्चों को कि उनकी जो सोच है उसको सही कर कर सके। मतलब ये ना बोले तुम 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 गलत हो, टीचर को ये नहीं बोलना कि बेटा तो तुम बोल लो गलत है, ऐसा कुछ दिखाना चाहिए या ऐसा उनको दिखा, मतलब बच्चों को समझाना चाहिए, दिखा के समझाए, सापेक्ष देना चाहिए, ठीक है, ताकि बच्चे समझ सकते हैं हाँ ट्रेन के साथ सन नहीं चलता या पेड़ नहीं चलते हैं। तो ऑप्शन नंबर चार ही बिल्कुल सही है, अठारह का ऑप्शन नंबर चार, should be challenge by presenting counter evidence and example, प्रतिकूल परिणाम प्रतिकूल परिणाम एवं उदाहरणों को प्रस्तुत करके बच्चों के सिद्धांत को चुनौती देनी चाहिए। अठारह का ऑप्शन नंबर चार ही बिल्कुल सही है। चाइल्ड सेंटर पेडोलॉजी प्रमोट, छात्र केंद्रित शिक्षा छात्र का की, की, की सॉरी छात्र केंद्रित शिक्षा शास्त्र शास्त्र की क्या विशेषता है? ठीक है, पहला है inclusive reliance on text book, केवल पाठ्यपुस्तक पर निर्भर रहना बिल्कुल नहीं करना, पाठ्यपुस्तक पर निर्भर नहीं रहता है। Giving primacy to children experience, बच्चों के अनुभव का प्रमुखता देना। आगे देखते हैं रोट मेमोराइजेशन, रटना पे कभी बात नहीं की, रट्टाफिकेशन आपको कभी करना ही नहीं है, भूल जाओ। लेवलिंग एंड कैटेगराइज स्टूडेंट, योग्यता के आधार पर विद्यार्थियों को नामांकित वर्गीकृत करना, ये भी नहीं करना, बिल्कुल गलत। <clears throat> तो ये <clears throat> नौ का ऑप्शन नंबर, उन्नीस का ऑप्शन नंबर दो ही सही है, बच्चों के अनुभव को प्रमुखता देना। Giving primacy to children experience, जो बच्चे करते हैं, जो एक्सपीरियंस करते हैं, उनको ही टीचर को मतलब इंपॉर्टेंस देना चाहिए, मतलब चाइल्ड सेंटर्ड पेडोलॉजी, ठीक है। छात्र केंद्रित शिक्षा छात्र बच्चों के अनुभव को प्रमुखता देती है, ऑप्शन नंबर दो बिल्कुल सही है, उन्नीस का।
इमोशन एंड कॉग्निशन आर क्या है? संवेग और नहीं, संवेग और संज्ञान एक दूसरे से क्या है? कंप्लीटली सेपरेट, एक दूसरे पूर्णतः अलग है? नहीं, गलत। इंडिपेंडेंट ऑफ, स्वतंत्र एक दूसरे से? नहीं, ये भी गलत। इंटरट्विन, इंटरवोवन विथ, सन्निहित है। आगे देखते हैं, नॉट रिलेटेड टू, संबंधित नहीं है। तो भैया इमोशन और कॉग्निशन, जैसे मान लो कि अभी आपको कोई बात, अभी समझ लो कोई चीज़ ऐसी हुई जो इमोशन संबंधित है, तो आप इमोशन में खेलोगे और इमोशन मतलब कि कुछ कुछ जैसे मान लो कुछ आप कर रहे हो काम है, ठीक है, अब वो इमोशन से काम कर रहे हो, लेकिन उसमें बुद्धि भी तो आपकी लग रही है। कोई काम करने के लिए आपका दिमाग और इमोशन साथ ही साथ तो लगता है, तो वो दोनों एक दूसरे से इंटरवोवन हैं, सन्निहित हैं। बी का ऑप्शन नंबर तीन ही सही है। लेकिन अगर यहाँ पे लिखा होता जिजोंग के संदर्भ में इमोशन और कॉग्निशन क्या है, तो वो इंडिपेंडेंट है, स्वतंत्र है एक दूसरे से। जिजोंग का नाम होता तो स्वतंत्र होते, लेकिन यहाँ पे जिजोंग का नाम नहीं, इमोशन और कॉग्निशन एक दूसरे में सन्निहित या इंटरवोवन है, तो बीस का ऑप्शन नंबर तीन ही बिल्कुल सही है। आइए बढ़ते हैं आगे। दोस्तों मेरा एक्सप्लेनेशन आप लोगों को कैसा लग रहा है प्लीज़ हमको कमेंट करके बताइएगा, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा, लाइक भी करिएगा, शेयर करिएगा दोस्तों। ठीक, चलिए आगे बढ़ते हैं। Which of the following statement about learning is correct from a constructive perspective? संरचनावादी सिद्धांत के अनुसार अधिगम के बारे में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा सही है? सही की बात की गई यहाँ पे। Learning is a process of reproduction recall, अधिगम पुनरावर्तन एवं स्मरण की प्रक्रिया है, बिल्कुल गलत, बार बार किसी चीज़ को आप रिकॉल नहीं करोगे। Learning is a process of rote memorization, भैया मैंने कहा रोट मेमोराइजेशन जहाँ देखे काट देना, दूसरा ऑप्शन कट गया। Learning is a condition of behaviour by repetitive expression, अधिगम आवृत्ति संबंध के द्वारा व्यवहार का अनुबंधन है, ये भी कट गया। Learning is a process of construction of knowledge by active engagement, ये बिल्कुल सही है भैया। कंस्ट्रक्ट की बात आ गई, कंस्ट्रक्ट मतलब क्या, बच्चा का कहीं भी किसी भी चीज़ में इंगेज होगा तो इंगेज होकर ज्ञान का अधिगम करेगा और कुछ नई चीज़ बनाएगा। तो अधिगम सक्रिय विनियोजन के द्वारा ज्ञान की संरचना का संरचना की प्रक्रिया है। तो ऑप्शन नंबर चार ही बिल्कुल सही है, इक्कीस का ऑप्शन नंबर चार ही बिल्कुल सही है। Learning is a process of construction of knowledge by active engagement, question इक्कीस का ऑप्शन नंबर चार सही है। Presenting student with clear example and non clear example, विद्यार्थी को स्पष्ट उदाहरण गैर गैर उदाहरण देने की क्या प्रमाण है। नॉन एग्जाम्पल क्या होता है, क्लूज होते हैं। जैसे मान लो कोई बच्चा को सॉल्व, जैसे पूछा गया कि यहाँ क्या यूपी की राजधानी क्या है, तो लखनऊ है, लेकिन नॉन एग्जाम्पल दोगे, बताओगे लखनऊ के आसपास क्या है, ऐसे कुछ एग्जाम्पल दोगे तो गैर वो बोलते वो बोला जाता है गैर उदाहरण, ठीक है। एग्जाम्पल तो आप जानते हैं, बिल्कुल सीधे बता दोगे भैया, आप समझ जाएगा बंदा। तो बाईस का ऑप्शन पढ़ते हैं, ऑप्शन क्या है, is an effective way to encourage constitutional change, अवधारणा परिवर्तन के प्रोत्साहित करने के लिए एक प्रभावशाली तरीका है। Leads to confusion the mind of student, एक विद्यार्थी के दिमाग में भ्रांतियां गलत हो जाएगा, भ्रांतियां तो बिल्कुल गलत हो गया। Gap causing gap in the understanding, gap तो बिल्कुल नहीं रहा होगा, एक उदाहरण के समझने में को पैदा करना गलत। Focus on production knowledge rather than conceptual knowledge, या अवधारणा समझ के बजाय कार्यबद्ध प्रतिकृत ज्ञान पर ध्यान केंद्रित है। ऐसा नहीं भैया, focus on production knowledge rather than, अच्छा खाली नॉलेज पे फोकस करोगे और कॉन्सेप्ट पे नहीं करोगे तो बिल्कुल गलत हो गया। दोनों फोकस करोगे तभी, तभी तो बच्चा सीखेगा। लेकिन इसमें क्वेश्चन में कह रहा है, क्वेश्चन में कह रहा है presenting student with clear example and non clear example क्या is an effective way to increase conceptual change. विद्यार्थी को स्पष्ट उदाहरण और गैर उदाहरण देने का अपना क्या अवधारणा, अवधारणात्मक परिवर्तन को प्रोत्साहित करने के लिए एक प्रभावशाली तरीका है। तो बाईस का ऑप्शन नंबर वन ही बिल्कुल बिल्कुल ही सही है, ठीक है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू का option number one is correct, is an effective way to encourage conceptual changes. ये बाईस हो गया ना, तेईस। Repeatedly asking children to engage in learning activity either to avoid punishment or gain to, to gain or reward. बच्चों को अधिगम गतिविधियों में भागीदारी करने के लिए लगातार पुरस्कार देना व दंड का प्रयोग करने का क्या प्रभाव। अब टीचर कह रही भैया पढ़ोगे पढ़ो पढ़ो नहीं तो नहीं पढ़ोगे तो दंड देंगे, नहीं तो पढ़ोगे तो तुमको चॉकलेट देंगे। तो इसके संदर्भ में जानते हैं क्या कह रहा है आंसर। डिक्रीज इंटरेस्टिंग मोटिवेट, इससे बाहरी अभिप्रेरणा कम होती है बच्चों की, या फिर इंक्रीज होती है इंटरेस्टिंग, या अभिप्रेरणा आंतरिक अभिप्रेरणा बढ़ती है, आंतरिक अभिप्रेरणा बढ़ती है। Should encourage children to focus on mastery rather than performance, या बच्चों को प्रदर्शन आधारित लक्ष्यों के लिए बजाय निपुणता पर ध्यान देने के लिए प्रोत्साहित करता है। और चौथा है decrease children natural interest and curiosity involve in learning, अधिकम में बच्चों के स्वाभाविक अभिरुचि तथा जिज्ञासा कम करता है। भैया अगर कोई टीचर है आपसे कहना पढ़ो तभी पढ़ोगे, नहीं तो आपको नहीं पढ़ोगे तो मारेंगे, और अगर पढ़ोगे तो चॉकलेट देंगे। तो भाई तो इसके संदर्भ में चौथा वाला ऑप्शन ही बिल्कुल सही जा रहा है, क्योंकि इसमें क्या होता है अधिकम में बच्चों की स्वाभाविक अभिरुचि तथा जिज्ञासा कम होती है। भैया ऐसा तो नहीं कि बार बार आप किसी बच्चे को, को पढ़ो तभी चॉकलेट देंगे, अच्छे नंबर लाओगे तभी। अभी एक टाइम आएगा वो चीज़ खत्म हो जाएगी, बच्चा कहेगा अरे हमको चॉकलेट चॉकलेट ही मिल रही है, पढ़ रहे हैं या नहीं पढ़ रहे तो हमको दंड मिल रहा है। तो क्या है ये चीज़ उसके अंदर कम होने लगती है। तो तेईस का ऑप्शन नंबर चार decrease natural decrease children natural interest, उसका खुद का इंटरेस्ट कम होने लगता है, और क्यूरियोसिटी इन्वॉल्व लर्निंग, और जो उसकी क्यूरियोसिटी होती है जिज्ञासा होती है वो भी कम होने लगती है। आइए अब बताते हैं इंट्रिंसिक और एक्सट्रिंसिक, मतलब बाहरी अभिप्रेरणा और आंतरिक अभिप्रेरणा में फ़र्क क्या है। बाहरी अभिप्रेरणा क्या होती है, जैसे मान लो कि मैं हम तैयारी, जैसे मान लो कि आप तैयारी कर रहे हो टीचर बनने के लिए, ठीक है, आपके मन में लालच बैठा है भैया हम टीचर बन जाएंगे पैसे कमाएंगे, तो बाहरी अभिप्रेरणा हो गई, ठीक है। आंतरिक अभिप्रेरणा क्या है, आप तैयारी कर रहे हो टीचर की, ठीक है, और कह रहे हो कि भैया आंतरिक अभिप्रेरणा के आप ढंग से पढ़ोगे, अब बच्चे हम जब स्कूल में जाएंगे बच्चों को पढ़ाने के लिए तो मन से बच्चों को पढ़ाएंगे, ताकि ये अभिप्रेरणा वो है इंट्रिंसिक, मतलब आंतरिक अभिप्रेरणा मतलब यह हुआ जब जो चीज़ तुम अपने लिए करते हो, मतलब किसी लालच के लिए नहीं करते हो, तो वो इंट्रिंसिक मोटिवेशन हो गया। बाहरी अभिप्रेरणा जब किसी चीज़ को लालच के लिए करते हो तो बाहरी अभिप्रेरणा हो गया। तो तेईस का ऑप्शन नंबर चौथा ही बिल्कुल सही है, decrease decrease children natural interest and curiosity involve in learning, अधिकम में बच्चों के स्वाभाविक अभिरुचि तथा जिज्ञासा कम होती है। क्वेश्चन नंबर तेईस का ऑप्शन नंबर चार ही सही है।
Which of the following is a practice promote meaningful learning आजकल ऐसे क्वेश्चन बहुत आ रहे हैं इस टाइप के। निम्नलिखित में से कौन सी प्रथा सार्थक अधिगम में बढ़ावा देती है? शारीरिक दंड, कॉर्पोरल पनिशमेंट बिल्कुल बिल्कुल गलत है भैया, तो मना किया गया है। शारीरिक दंड मुर्गा मुर्गी किसी बच्चों को आप नहीं बनाओगे। दूसरा कॉर्पोरेट लर्निंग एनवायरनमेंट, सहयोगी अधिगम पर्यावरण देना, कंटिन्यूस एंड कंप्रीहेंशन, सतत एंड व्यापक, कांस्टेंट कम्पिटेटिव यूनिवर्स, निरंतर तुलनात्मक, तुलनात्मक कभी नहीं करोगे बच्चों को, तुलना नहीं करोगे, बच्चा ये अच्छा है गलत है, ठीक है। तो चौबीस का ऑप्शन नंबर चौबीस में दूसरा और तीसरा कॉर्पोरेट लर्निंग भैया सहयोग करके बच्चा पर्यावरण सीखता है और कंटिन्यूस और सतत व्यापक मूल्यांकन भी करोगे। तो चौबीस का ऑप्शन चौबीस का पहला मतलब दूसरा और तीसरा, दूसरा और तीसरा किसके अंदर है, यह आपका दूसरे वाले में है। तो चौबीस का ऑप्शन नंबर दो ही सही है, दूसरा और तीसरा, ठीक है। चौबीस का आपका सही आंसर है दो, जिसमें है दूसरा और तीसरा, ठीक है, second number is correct. How can teacher facilitate understanding of complex concept in children? शिक्षक बच्चों की जटिल अवधारणाओं को समझ को किस प्रकार सहज कर सकता है? बाय डिलीवरिंग लेक्चर, क्या लेक्चर देकर, व्याख्यान देकर? नहीं नहीं नहीं, बिल्कुल नहीं। बाय उनासी कम्पिटेटिव एनवायरनमेंट मतलब आ, क्या बोलोगे, प्रयोक्ता दोगे तभी सही कर पाओगे, बिल्कुल नहीं। बाय रिपीटेटिव मैकेनिकल ड्रिल, बार बार बोलोगे ऐसे ये ऐसे ड्रिल मतलब मैकेनिकल ड्रिल मतलब समझते हो, बार बार अभ्यास करो, बार बार अभ्यास तभी सीख पाओगे, नहीं। By providing opportunity for exploration discussion, अन्वेषण एवं परिचर्चा के लिए अवसर उपलब्ध कराता है, बिल्कुल सही, यही बिल्कुल सही है। पच्चीस का चौथा, शिक्षक बच्चों को जटिल अवधारणाओं का समझ कैसे करेगा? जब बच्चों को अपॉर्चुनिटी देगा, मौके देगा और बच्चे एक्सप्लोर करेंगे और आपस में डिस्कस करेंगे इस टॉपिक पे, तभी बच्चे सीख पाएंगे। तो पच्चीस का ऑप्शन नंबर चार ही बिल्कुल करेक्ट है। छब्बीस, A primary school teacher can encourage children to become effective problem solver. कैसे? एक प्राथमिक विद्यालय की अध्यापिका बच्चों को एक प्रभावशाली समस्या समाधान बनाने के लिए किस प्रकार प्रोत्साहित करती है? सबसे पहला, offering material reward for every task, क्या भैया प्रत्येक छोटे कार्य के लिए भौतिक पुरस्कार देना? बिल्कुल नहीं देना। एम्फसाइज ऑन या प्रेडिक्शन नॉलेज, केवल प्रयोगात्मक ज्ञान का बल देना, बिल्कुल गलत। Diminishing and penalising incorrect answer, गलत उत्तरों को गलत उत्तरों को अस्वीकार करके दंडित करना, ये भी गलत होगा आपका। Encouraging children to make intuitive guesses and then brainstorm on the same, बच्चों को सहजनभूत अनुमान लगाने के लिए प्रोत्साहित करें करके तथा उसी पर आधारित विचार मंथन करें। यही बात बिल्कुल सही है कि एक टीचर है, बच्चों को गेस दे, intuitive children, encourage children to make intuitive guess, बच्चों को कोई भी टॉपिक है तो उस पर पहले गेस, इंट्यूटिव गेस बनाए और फिर उसी पर विचार करें। तो यही वाला छब्बीस का ऑप्शन नंबर चार ही बिल्कुल सही है, चौथा ही बिल्कुल सही है। अब आते हैं क्वेश्चन नंबर सत्ताईस मतलब twenty seven. In which of the following period does not physical growth, in which of the following period does physical growth and development occur at rapid pace? निम्नलिखित अवधि, निम्नलिखित अवधि में से किसमें शारीरिक वृद्धि ए, ए, निम्नलिखित अवधि में से किसमें शारीरिक वृद्धि एवं विकास तीव्र गति से घटित होता है, घटित होता है मतलब ठीक बहुत तेज किसमें होता है, ठीक है।
इन्फेंसी, अर्ली चाइल्डहुड, शैशवावस्था या प्रारंभिक बालावस्था, अर्ली चाइल्डहुड, मिडिल चाइल्डहुड, प्रारंभिक बालावस्था, मध्य बालावस्था, मिडिल चाइल्डहुड, एडोलेसेंस, मध्य बालावस्था, किशोरावस्था, एडोलेसेंस, एडोलेसेंस, एडल्टहुड, किशोरावस्था, वयस्क अवस्था। मतलब कि कहने मतलब है कि इस अवस्था में बहुत तेजी डेवलपमेंट होता है बच्चे के अंदर, ठीक है। तो इसमें सत्ताईस का ऑप्शन नंबर वन ही सही है। इन्फेंसी, इन्फेंसी मतलब जब बच्चा गर्भधारण मतलब पेट में होता है माँ के, इन्फेंसी तो नौ महीने, जब एक से लेकर नौ महीने पेट में जब बच्चा रहता है तो उसके अंदर बहुत जल्दी विकास होता है। अर्ली चाइल्डहुड, अर्ली चाइल्डहुड इसलिए क्योंकि वो जब बच्चा जन्म लेता है उसके बाद उसका डेवलपमेंट बहुत फास्ट होता है, तो इन्फेंसी और अर्ली चाइल्डहुड बहुत तेजी तेज से विकास करते हैं, ग्रोथ और डेवलपमेंट में कार्य करते हैं, बहुत तेजी से, रैपिड है लिखा इसलिए, ठीक है। तो सत्ताईस का ऑप्शन नंबर वन सही है, शैशवावस्था एवं प्रारंभिक बाल अवस्था। Which of the following is not an principle of development, कौन सा प्रिंसिपल का प्रिंसिपल का डेवलपमेंट कौन सा नहीं है, नॉट लगा है क्वेश्चन ढंग से पढ़ना। निम्नलिखित में से कौन सा विकास का सिद्धांत नहीं है, नहीं मतलब विकास नहीं है, ठीक है, सिद्धांत नहीं है विकास का। डेवलपमेंट लाइफ लॉन्ग, विकास जीवन पर्यंत चलता है, बिल्कुल चलता है। डेवलपमेंट मॉडिफाइल, विकास परिवर्तक होता है, हाँ चेंज कर सकता है थोड़ा बहुत है। Development is influence by both heredity environment, विकास अनुवांशिकता एवं पर्यावरण दोनों से प्रभावित होता है, हाँ बिल्कुल सही है। Development is universal and culture content do not, विकास सार्वभौमिक है तथा संस्कृति संदर्भ में से प्रभाव नहीं पड़ता, यही गलत है क्योंकि कल्चर का प्रभाव तो पड़ता है भैया, ठीक है। तो जो पूछा गया जो गलत है, जो मतलब कि कौन सा गलत है, तो यही वाला गलत है, गलत वाला ही गलत है। तो अट्ठाईस का ऑप्शन नंबर चार बिल्कुल सही, मतलब गलत वाला ही सही है, ऑप्शन नंबर अट्ठाईस का चार ही सही है, ठीक है। नॉट पूछा गया तो not do not influence culture, ये पे क्या बोलते हैं, संस्कृति का प्रभाव नहीं पड़ता, भैया पड़ता है तभी गलत है, इसलिए ऑप्शन नंबर चार सही है, अट्ठाईस का फोर्थ वाला सही है। The primary cause of individual variation, व्यक्तिगत विभिन्नताओं के प्राथमिक कारण क्या है? The genetic code received by individual from birth place, birth parents, लोगों के माता, लोगों लोगों के द्वारा माता पिता से प्राप्त अनुवांशिक संकेत परिणति code. The inborn characteristic, the inborn characteristic जन्मजात विशेषता, द द एनवायरमेंटल इन्फ्लुएंस पर्यावरण प्रभाव, the complex interplay between heredity and environment अनुवांशिक एवं पर्यावरण के बीच जटिल परस्पर परस्पर परस पारंपरिक क्रिया। तो भैया प्राइमरी कॉज क्या है? Option number question number twenty nine का ऑप्शन नंबर फोर सही है, क्योंकि क्या है डेवलपमेंट हमारा उससे बनता है हेरिडिटी इनटू इन्वायरमेंट, ठीक है। तो ऑप्शन नंबर चार सही है। The primary cause of individual, व्यक्ति विभिन्नताओं का प्राथमिक कारण क्या है? अनुवांशिक एवं पर्यावरण बीच के जटिल पारस्परिक क्रिया, मतलब द कॉम्प्लेक्स इंटरप्ले, एक हेरिडिटी और इन्वायरमेंट दोनों ही एक दूसरे से प्रभावित होते हैं, ठीक है।
तो ट्वेंटी नाइन का चौथा ही सही है। दोस्तों जिन्होंने मेरा चैनल को लाइक शेयर नहीं किया, प्लीज़ लाइक शेयर और सब्सक्राइब जरूर करें, क्योंकि मैं आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण डिस्कशन कर रहा हूँ, ठीक है। तो please like share and subscribe my channel, like share like share like share में सब्सक्राइब माई चैनल, ठीक है। आइए अब देखते हैं आज का last question, which of the following are example of secondary socialization agency. निम्नलिखित में से कौन सा द्वितीय समाज, सामाजिक एजेंसी का उदाहरण है? द्वितीय, प्रथम तो आप जानते हैं प्रथम परिवार होता है, ठीक है, और द्वितीय उसके बाद सब जितना है द्वितीय होता है। एक पैसिव होता है, पैसिव होता है लाइब्रेरी। चलो ऑप्शन पढ़ते हैं, लाइब्रेरी नेबरहुड परिवार, पास पड़ोसी परिवार आ गया भैया, तो नहीं, परिवार तो प्राइमरी होता है। फैमिली एंड मीडिया परिवार आ गया, ये भी नहीं होगा, ये प्राइमरी हो गया। स्कूल एंड मीडिया, स्कूल और मीडिया, विद्यालय और मीडिया ही आपकी सेकेंडरी सोशलाइजेशन एजेंसी है, द्वितीय है, ठीक है। मीडिया नेबरहुड, नेबरहुड तो चाचा चाचा ताऊ हो सकते हैं, तो ये भी नहीं है। तो क्वेश्चन नंबर तीस का ऑप्शन नंबर, ऑप्शन नंबर तीन ही बिल्कुल सही है, विद्यालय और मीडिया, स्कूल और मीडिया ही बिल्कुल सही है। चलिए आज का यहीं पे समाप्त करें। दोस्तों जिनको मेरा डिस्कशन अच्छा लगा प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक शेयर और सब्सक्राइब करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें। अब मिलते हैं आप लोगों से ई वी एस के पोर्शन में कुछ ही देर के बाद। चलिए ठीक है, tata bye bye, see you. Please share जरूर करें और लाइक भी करें और सब्सक्राइब भी करें। Thank you so much for watching.